नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Filmy Vani पर। दोस्तों, सिनेमा सोसाइटी का रिफ्लेक्शन होता है जिसके माध्यम से हम वेरियस टॉपिक पर एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के साथ साथ लोगों को अवेयर भी कर सकते हैं, फिर चाहे वो सोशल इश्यूज हो, कल्चरल प्रैक्टिसेस हो या फिर आतंकवाद जैसा बड़ा मुद्दा हो। दोस्तों, पिछले कुछ समय से ऐसे सब्जेक्ट पर फिल्में बननी स्टार्ट हुई हैं जो ज़रूरी था कि ऐसे सब्जेक्ट लाइमलाइट में आए। The Kashmir files और the Kerala story के बाद फाइनली एक और ऐसी हार्ट हिटिंग फिल्म आ चुकी है जिसका नाम है 72 Hoorain, जो कि बेसिकली अपने heart hitting narrative, fearless approach और अपने मैसेज के चलते एक लार्जर ऑडियंस पर इंपैक्ट डाल सकती है। सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा फिल्म के मेकर्स का, जिन्होंने इतने संवेदनशील मुद्दे पर फिल्म बनाने का डिसीजन लिया। फिर चाहे वो national award winning director Sanjay Puran Singh Chauhan हो, फिल्म के राइटर अनिल पांडे हो या फिर फिल्म के प्रोड्यूसर जिन्होंने इस फिल्म पर इन्वेस्ट किया। फिल्म के बेसिक प्लॉट की बात करें तो एक सिंपल सा वन लाइनर है जो ट्रेलर में भी रिवील हो जाता है कि कैसे 72 हूरों का हवाला देकर लोगों का ब्रेन वॉश किया जाता है। उनसे कहा जाता है कि मरने के बाद तुम्हें 72 हूरें मिलेंगी, वो इतनी खूबसूरत होंगी कि अगर वे समुद्र में थूक भी दे तो समुद्र का पानी मीठा हो जाएगा। इसके लिए बस जिहाद का रास्ता अपना के मरना होगा। मरने के बाद उनके साथ क्या होगा, उन्हें क्या बताया गया था और एक्चुअल में उनके साथ क्या होता है, इस बीच के डिफरेंस को डायरेक्टर संजय पूरन सिंह चौहान ने बखूबी बड़े पर्दे पर पेश किया है। ये फिल्म किसी धर्म को टारगेट नहीं करती, बल्कि ये फिल्म टारगेट करती है आतंकवाद और उसके वेरियस गुटों पर। डायरेक्टर साहब ने इस फिल्म के एग्जीक्यूशन में बहुत कुछ नया किया है। फॉर एग्जाम्पल, ये पूरी फिल्म ब्लैक एंड व्हाइट में है, जो किसी को कम तो किसी को ज़्यादा अट्रैक्टिव लग सकती है। वैसे तो डायरेक्टर पूरा अपने सब्जेक्ट पर फोकस रहते हैं, लेकिन कुछ सीन में ऐसा लगता है कि डायरेक्टर अपने आप को रोक के चल रहे हैं। I mean, ऐसा लगता है कि जैसे उनके पास कहने को बहुत कुछ था। फॉर एग्जाम्पल, कुछ सीन में बातें तो कम कही गई हैं, लेकिन अगर हम उन चीज़ों को एनालाइज करते हैं तो उनके तमाम अर्थ और संदर्भ निकाले जा सकते हैं। यहाँ पर डायरेक्टर साहब ने सिंबॉलिक मैनरिज्म का यूज़ किया है। फिर चाहे वो टावर पर लटकने वाला सीन हो या फिर कुत्ते के दौड़ाए जाने पर डस्टबिन में खुद को छुपाना हो या फिर दोनों लीड कैरेक्टर का बहुत सारे सीन्स में कूड़े के ढेरों के बीच में दिखाया जाना, ये सीन जब पर्दे पर आते हैं तो वहाँ पर डायलॉग बाजी तो बहुत कम है, लेकिन इन सीन्स के माध्यम से हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि डायरेक्टर साहब क्या बताना चाहते हैं और इस सीन के अपने क्या मतलब निकल रहे हैं। कोई भी धर्म हो ये नहीं कहता कि आप इंसानियत को ख़त्म करो, और अगर कोई ऐसा करता है तो उसे ऐसे ही कूड़े के ढेरों के बीच में एक लंबी ज़िंदगी बितानी होगी। फिल्म बहुत ही ज़्यादा हार्ट हिटिंग है, टू the point है, और ऐसे में एक्टर्स की एक्टिंग इस सब्जेक्ट की ऑथेंटिसिटी को और भी कन्विंसिंग बना देते हैं। फिल्म में मेनली दो ही कैरेक्टर हैं, एक है पवन मल्होत्रा सर का और दूसरा है आमिर बशीर साहब का, और इन दोनों ने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है, जिसके चलते ये सब्जेक्ट और भी निखर कर आता है। खासकर क्लाइमेक्स वाला सीन जहां पर दो नैरेटिव को मिक्स करके दिखाया जाता है कि what they promise and what will you receive. यहाँ पर पवन मल्होत्रा साहब के डायलॉग्स जो हैं वो आपको टोटली गूज़बम्प लाकर छोड़ते हैं। बात करें टेक्निकल एस्पेक्ट्स की तो दोस्तों ज़्यादातर ये फिल्म ग्रीन स्क्रीन पर ही शूट हुई है। क्योंकि ये फिल्म मरने के बाद दो लीड कैरेक्टर क्या कर रहे हैं इस पर फोकस किया गया है, इसलिए मेकर्स के पास क्रिएटिव लिबर्टी तो थी, यहाँ पर अनंत कब्रें, कभी न खत्म होने वाला समय, लंबी पटरियां और बहत्तर हूरों का इंतजार। इन बहत्तर हूरों के इंतजार में ना इंसान सही से जिंदा रह सका और न सही से मर सका। इमेजिनेशन और रियलिटी के बीच के अंतर को डायरेक्टर साहब ने बहुत ही बखूबी पेश किया है। इतना तो तय है कि ये फिल्म आपके रोंगटे खड़े कर देगी। ये फिल्म हार्ट हिटिंग है, अपीलिंग है और मेरा मानना है कि सभी को देखना चाहिए। तो दोस्तों ये रहा बहत्तर Hoorain पर हमारा एक छोटा सा वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आप 72 Hoorain देख चुके हैं तो आपको ये फिल्म कैसी लगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने विचार जरूर लिखें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।